दोस्तों अगर आप सर्दी खासी जुखाम और बहती नाग से परेशान हैं तो आज का वीडियो जरूर देखना जी हैं दोस्तों यह जो मैं नुस्का शेयर करने वाली हूँ इसे आप अपने बच्चों पर भी ट्राई कर सकते हो घर के वुजर्ग भी कर सकते हैं और जो भी अपने जाएं तो खासी भी बंद हो जाएगी और रात में इस नुस्का कर लोगे क्यों कि सर्दी लगने के बाद रात में देर रात तक जगते रहते हैं हम सोन नहीं पाते इस टाम अगर यह नुस्का कर लेंगे आपको नीन भी बहुत अच्छी आ जाएगी जिया दोस्तो मेरे पास यह सर्सो का देल यानी मस्टर्ड ओयल जी है बड़ी आसानी से आपको किचन मिल जाएगा कहीं जाने के चुछत नहीं है बस आपको इसी एक चीज का इस्तिमाल करना है यही मैं आपको बताने वाली हो बिल्कुल सर्सो का देल हर खर में यह उपलब्द होता है दो ब्रेड शर्कुलेशन बहुत अच्छी तया से वर्क करता है गर्माहट की वैसे सर्दियों में सर्सो का देल का ही इस्तिमाल करना है यह खास का शरीर की मालिश के लिए आप अपलाई कर सकते हैं इससे हमारे बाल भी बहुत ही सौफ्ट बने रहते हैं और जब बालों में को इससे सर्दी ब का ठील थोड़ा साब आपको सर्सो का तेल लेना है और बत्चे बुड़े ब्जूग किसी के भी पैर में तल्बे में तो कमिए बच्छी आत जाताता जिए है इसकि नसे हमारे निमाग तक होती है और पूरे सरीर को हीट रखा और सर्दी भी हम लोग पैर न आपको क्या करना होता है आपको सरसो 550- edas दोस्तो शसे आपढ़ दो तरीके से लगा सकते वकल पहले आप सरसों लगा लिज़े न smine करें प्रफेल चैटें को सैगे जाने जाएंगा और दूसा तरीक ये हैं सरस्यों के तेल पहले हैं गुन गुना अगर करें गुन नहीं है तो आपने तल्वे पैरों कमतलब तल्वे पर ही दोस्तों अप्लाइ करना है नहीं ने करना optime पार addict from Haben पैस को दूसे एक 15 70 क लीए 10-20 सिकन्द इसको को घरनगी अपने पैरों को सेक्लोंगी रूम हिटर में उसके सेट करना है इसके बाद एकाम करना है reason जाने करना द condemn you today diplom frequently plodh पहन लिए इस तरह आपको मोजे पहल लेने हैं दोस्तों रात के टायम ये नुस्खा करेंगे तो ये ज्यादा एफ्यक्टिव है क्योंकि मोजे पहन कर इस तरह आप घर में टहलने लगेंगे तब भी आपको सर्दी लग जाएगे लेकिन रात के टायम इसकी करमाहट बनी रह बड़े बुजर्ग कोई इसका इस्तिमाल कर सकते हैं कितना सरल ये नुस्खा है और अगर आपको विस्वास नहीं हो रहा है तो अगर नेन भी नहीं आती है तब ये नुस्का कर लो आपको नीद भी आजाएगी दिमाग जो है बिल्कु फ्रश हो जाएगा सरदर्द है वो बिल्कु खत्म हो जाएगा तो दोस्तों इस नुस्के को जोड़ ट्राय करना और हाँ दोस्तों ये बहुत पुरान नुस्का है आप मेंसे बहुत सारे लोग जानते भी होंगे तो अगर आप इनुसका पहले से जानते है तो कमेंट्स वाक्स में इसके फायदे इसके वैन आप ज़रोग शेयर करना क्योंकि कुछ लोग ना वीडियो देखते हैं लेकिर उन्हें यकीन तब होता है जब वो कमेंट्स पढ़ते हैं आपके कमेंट्स पढ़ते हैं तब वह नुसका ट्राइब करते हैं तो आप भी मेरी तरह लोग की हेल्प कर सकते हो तो दोस्तों आ तक ले जाहिन जाए भारात